हेलो एबरीवन मैं हूँ टेल दास और आजम घुस्स करने वाले हैं बहुत सारी ट्रिक्स अफ एंड सीक्वेंस एंड सीरीज का टॉपिक है अर्थमेटिक सीरीज की और फर्स्टियर मैथेमेटिक्स एक्ससाइज 6.2 इसके एक्जाम्बिल नंबर 6 में एक कोस्टिन है इस एन अर्थमेटिक प्रोगेशन सम आफ पी ट्रम इस क्यू एंड सम आफ क्यू ट्रम इस क्यू एंड सम आफ क्यू प्लस क्यू का अंसर जो है वो हमेशा याद करना माइनस P प्लस Q भी आएगा तो एक example लेते हैं जैसे कोई एक arithmetic sequence है उसके 10 terms का sum जो है वो 20 आ रहा है and 20 terms का sum जो है वो 10 आ रहा है अब हमें क्या मालूम करना है 20 और 10 को अगर plus करेंगे तो अंसर आएगा 30 अब 30 terms का sum है वो answer क्या आएगा तो minus 20 plus 10 minus के 30 आएगा 30 terms का answer जो है वो minus 30 आएगा एक और example हम करते हैं sum of 10 terms of an automatic progression is 15 sum of 10 terms is 15 and sum of 15 terms is 10 तो क्या मालूम करना है 25 terms का sum जो है वो क्या होगा 25 terms का sum हमेशा जाद करना minus 15 plus 10 is equal to minus के 25 तो कुंसा right answer होगा B right answer होगा तो हमेशा जाद करना अगर arithmetic sequence given हो उसके sum of P terms जो है वो Q है and sum of Q term जो है वो B है तो हमेशा जाद करना तो P plus Q जो है उसके sum of terms का अंसर हमेशा minus P plus Q ही जाद का तो इसको आप note down करें उसके बाद हम next trick डिसकस करते हैं तो आज की हमारी next trick है arithmetic series की in an arithmetic progression एक arithmetic sequence है हमारे पास उसके दो ट्रम का हमें sum मालूम करना है इस sequence के the sum of terms equal distance from the beginning and the end is constant means वो दोनों ट्रम जो है वो starting से and end से दोनों equal distance पे हो and the sum of first and the last term अब उन दोनों ट्रम का जो sum है वो first term और last term को sum कर दो उन दोनों ट्रम का sum आ जाएगा जैसे यहां पे example लिवी है मैंने consider of an arithmetic progression एक arithmetic sequence लिवी है total sequence में 12 terms है ठीक है हमें क्या मालूम करना है the sum of fourth and ninth term is fourth term and ninth term का जो sum है वो क्या होगा अब हमेशा याद करना है total sequence में 12 term है first, second, third and fourth term ये last term 12 है इसके अगर back जाएंगे हम eleven term, ten term and ninth term अब हमेशा याद करना है अगर इस तरफ से हम देखें इसको तो ninth जो है वो fourth term आ रही है अगर starting से देखें तो ये fourth term आ रही है तो इन दोनों का starting से और end से जो है वो equal distance है अगर ऐसी situation कहीं पे आती है तो हम क्या करेंगे first term and last term को जो है वो plus कर दो तो इन दोनों term का जो है वो sum आ जाएगा जैसे first term यहाँ पे है two और last term यहाँ पे है 46 इन दोनों को plus करेंगे तो 48 answer आएगा भी हमारा right answer तो इसको आप note down करें उसके बाद हम next trick discuss करते है अब जो हम trick discuss करने वाले हैं वो exercise 6.2 question number 13 है if in an arithmetic progression एक arithmetic sequence है the sum of p trum is equal to the sum of q trum means sum of p trum and sum of q trum जो है इन दोनों का answer जो है वो same है तो अब then sum of p plus q means p और q trum को अगर plus करें वो एक कोई trum आएगी sum of p plus q का trum जो है हमेशा याद करना उसका answer जो है वो 0 के बराबर होगा example मैंने लिए यहाँ पे एक sequence है means 8, 6, 4, 2, 0, minus 2, minus 4, minus 6, and minus 8 एक sequence है to so on sum of two trum यहाँ पे दिया हुआ है sum of two trum जो है मैंस इन दोनों को sum करेंगे तो 14 है and sum of 17 sum of 7 trum जो है वो भी 14 है means 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 total यहाँ यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या है 7 trum है अब minus 2, minus 2 cancel होगे minus 4, minus 4 cancel होगे बागी यह दोनों trum बच गई इन दोनों को plus करेंगे तो 7 trum का sum जो है वो 14 है अब 2 trum का sum है 14 9 trum है ठीक है अब सम आफ 9 का जो अंसर है वो क्या होगा 123456789 यह टोटल 9 ट्रम्स है इन दोनों को कैंसल कर दो माइनस 6 कैंसल होगे 8 भी कैंसल होगे यह अगर तोटल 9 ट्रम्स को अगर हम प्लस करेंगे तो अंसर क्या आजाएगा जीरो आजाएगा तो इसका अंसर राइड अंसर गुंसा है दी हमारा राइड अंसर है तो हमेशा याद करना अगर सम आफ पी ट्रम और सम आफ क्यू ट्रम आपने अर्टमेटिक प्रोग्रेशन अगर दोनों एकॉल है तो सम आफ प्लस क्यू का अंसर जो है वो जीरो आएगा तो इसको आप no down करें उसके बाद हम next trick discuss करते हैं तो आज की हमारी last trick है arithmetic series की एक arithmetic sequence है एक दूसरी arithmetic sequence है अगर इन दोनों को plus करें ही means plus का मतलब यह हुआ तो first drum, first drum के साथ second drum, second drum के साथ third drum, third drum के साथ एक new sequence हमें find होगी वो sequence जो है वो भी arithmetic sequence कहलाएगी यहाँ पे example में हमने एक sequence लिवी है 3, 5, 7, 9, 11, 8, 2 सौन ये एक arithmetic sequence है उसके बाद 7, 11, 15, 19, 23 ये दूसरी arithmetic sequence है अगर first drum को first drum के साथ plus करें second drum को second drum के साथ plus करें एक new third sequence हमें find होगी वो भी arithmetic sequence ही कहलाएगी क्योंकि यहाँ पे 16 में 10 माइनस करेंगे तो common difference 6 आएगा 22 में 16 माइनस करेंगे तो common difference 6 आएगा तो यहाँ पे हमारा right action पूंसा है A in arithmetic progression तो आज के लिए इतना ही जो हमने चीजें आज discuss की है उसको आप practice करें नेक्स वीडियो में हम मिलते हैं sequencing series के अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आएगे तो नीचे comment करके ज़रूर पताएगे अपने दोस्तों के साथ share कीजिए मसत रहिए चोसत रहिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए thank you so much to watch my video love you all bye